जय भीम जय मुल्निवासी, मैं शैला, MND News Network में आप सभी का स्वागत है देखते हैं आज की विशेश खबर ब्राम्हन निर्मित जातिवाद मुल्निवासी भूजन समाज के सभी समस्याओ का जड़ है जातिवाद के कारण YSC, YST और OBC आर्थिक, सामाजिक, शैक्षिक और सांस्कृतिक रूप से पिछला है विदेश में जह ब्राम्हन गए उस देश में जातिवाद ने आतंग पैदा किया जिसके कारण वहां के नागरिक और अनिवासी भारतिय परेशान है इंगलंड में भी जातिवाद बड़ी मात्रा में पनप रहा है जातिवाद अब आंतराष्टिय समस्या बन रहा है उसे जल्द ही खत्म करना हमारी जिम्मेदारी बनती है पिछले कई दशकों से ब्रीटेन अनुसुचित जाती से मांग उठा रहे है कि भारत की तरह इंगलंड में भी उन्हीं जातपात का शिकार होना पड़ रहा है ब्रीटेन में लंबे समय से जातिवाद को कानूनी अपराध घोशित करनी के लड़ाई लड़ रही पुर्वाधिकारी और सामचिक कार्यकरता संतोष तास के मुताबिक पहले तो कोई मानता ही नहीं था कि ब्रीटेन में यसी वर्क के साथ भेद्भाव हो रहा है और यह भेद्भाव और कोई नहीं बलके ब्रीटेन में रह रहे भारतिय मुल प्राम्मन जातियों के लोग ही कर रहे है ब्रीटेन में छुआचुत की रिपोर्ट तयार करने का काम दिसंबर 2010 में National Institute of Economic and Social Research को सोपा गया संस्तान की ओर से हिलेरी मेटकॉफ और हीथर रोल्फ ने कास डिस्क्रिमिनेशन और हरास्मेंट इन ग्रेट ब्रीटन नाम की अपनी 114 पन्नी की रिपोर्ट अठाई जुलाई 2011 को सोप दी रिपोर्ट में ब्रीटन में रहे रहे अनुसुची जाती समुदाय के लोगों और वहां काम कर रहे दो दर्चन से जादा यसी संघटनों से बाचित की गई स्कूलों में किये अधेनों में पता चला कि भारतियों मूल के सवर्न चात्र अपने सहपार्टी यसी चात्रों को जाती सूचक शब्दों से जलिल करते हैं कुछ ऐसे मामले भी सामने आएं जहाँ पहले तो चात्रों के बीच दोस्ता ना था लेकिन एक दूसरे की जाती पता चलने के बाद उनका व्यवहार ही बदल गया कई मामलों में जाती गद भेदभाव के कारण चात्रों ने स्कूल ही छोड़ दिया कई मामलों में यसी वर्व को अलग बैठ कर खाना खाना पड़ता है क्योंकि सवर्ण उनके साथ बैठना पसंद नहीं करते ज्यादातर मामलों में पीडित अपने गोरे अफसरों को समझा ही नहीं पाए कि आखिर उनके साथ हो क्या रहा है सबसे विचितर मामला तो टैक्सी चलाने वाले एक यसी कारूबारी की साथ सामने आया उसकी कमपनी में ज्यादातर सवर्ण टैक्सी ड्राइवर काम करते थे वे आपसी बात्चीत में जाती सुचक शब्द और जाती वादक भावनाओं का इसहार करते रहते थे जब कारूबारी ने उन्हें ऐसा करने से रोका तो उन्होंने कहा कि इसमें क्या हर्च है तब कारूबारी ने बताया कि वा अचुत है और जाती सुचक शब्दों से उसे अपमान महसूस होता है कारुबारी के अच्छुद होनी की बात पता चलनी पर पाश ड्राइवरों ने यह कहते हुए नौकरी छोड़ी कि वे नीची जाती के वेक्ति के यहां नौकरी नहीं करेंगे इस मामली में लगातार संगर्ष कर रहे ब्रीटन के अच्छुद एक्टिविस्ट अरुन कुमार ने कहा कि ब्रीटन में रह रहे दक्षिन एशियाई समुदाय में ब्राम्मन जातियों का वर्चे स्व देखते हुए थेरिसा में अपने फैसले से पलट गई लेकिन अनुसुची जाती के लगातार विरोध प्रदर्शन के बाद उन्होंने अगस 2017 में एक राष्टिय सर्वेक्षन शुरू कराया जिसमें ऑनलाइन मत देकर लोगों को बताना था कि ब्रीटन में जातिवाद है या नहीं जिस तरह सदियों से भारत में अचुदों के अधिकारों की लड़ाई जारी है और अब तक अपने मकाम पर नहीं पहुची है उसी तरह ब्रीटन में भी यह लड़ाई अभी लंबी चलेगी सदियों से अनुसुची जाती पर अन्याय और जूट से लड़ रहा है या नई बात नहीं है जो लोग आज ब्रीटन में जाति प्रथा को मानने से इंकार कर रहे है वे उसी दोगली मानसिक्ता के शिकार है जब बाबसाब डॉक्तर अंबिक करने जातिवाद खत्म करने के लिए लड़ते समय पानी का ग्लास भर कर जातिवाद होने का दावा करते थे और वो जग जाहिर हो जाता था लेकिन चाहे देश हो या विदेश बहुचन मुल निवासियों को जातिवाद खत्म करने के प्रती अपनी आवाज बुलंद करने होगी